क्या आपको पता है कि आज से चौहत्तर हजार साल पूर्व पृथ्वी पर इतिहास का सबसे बड़ा विस्फोट हुआ था, जो कि हजार न्यूक्लियर बॉम्ब्स के बराबर था। इस शक्तिशाली विस्फोट के कारण पृथ्वी पर मात्र कुछ हजार मनुष्य ही जीवित बच पाए थे और आज आप और मैं उन्हीं के वंशज हैं। कहानी है इंडोनेशिया के एक super volcano the Toba super eruption का, जिसके कारण संपूर्ण पृथ्वी 10 सालों तक बर्फ के मोटे चादर से ढक गया था। क्या होगा यदि आज के समय में पुनर्वार ऐसा हो जाए? कल्पना नहीं बल्कि bhavishya malika में वर्णित सत्य है और हमारे पास केवल गिनती के कुछ ही दिन बचे हैं।
जय और पराजय का विचार छोड़ के कर्तव्य पर ध्यान दो, डर अपने आप दूर हो जाएगा।
600 वर्ष पूर्व विश्व के सबसे महान भविष्यवक्ता संत गुरु अच्युतानंद जी ने कहा था कि चारी दिगो जाक अंधार होइब, उत्तरु बहिब हिम, चारी दिन मध्य पृथ्वी नाश जीव, अग्निकुंड न मानिब। अर्थ, चारों दिगों में अंधकार छा जाएगा, उत्तर से बहेगा हिम, 4 दिनों में पृथ्वी नाश होगा अग्निकुंड के कारण। इस भविष्यवाणी में एक बहुत ही गहरा रहस्य छुपा है, एक महाविनाशकारी तबाही का। इसको थोड़ा सरल भाषा में डिकोड करते हैं। गुरुदेव के अनुसार एक मैसिव सुपर volcano फटने वाला है, जिसके कारण संपूर्ण पृथ्वी पर 4 दिनों तक वोल्केनिक विंटर हो जाएगा। वोल्केनिक विंटर यानी ज्वालामुखीय सर्दी तब होता है जब एक विशाल ज्वालामुखी के फटने से वोल्केनिक ऐश यानी ज्वालामुखी के राख एवं सल्फर डाइऑक्साइड तथा एरोसॉल्स हमारे वायुमंडल में जम जाने के कारण सूर्य की रोशनी पृथ्वी के सतह तक पहुंच नहीं पाता। फलस्वरूप पृथ्वी का ताप यानी टेम्परेचर बड़े स्तर पर गिरने लग जाता है और इसी के साथ ही वोल्केनिक विंटर यानी ज्वालामुखीय सर्दी का आरंभ हो जाता है। कल्पना कीजिए, एक दिन सुबह घर का दरवाजा खोलकर आप देखते हैं कि बाहर स्नोफॉल हो रहा है। अनुभव करने में भले ही आनंद आता हो, परंतु यदि यह स्नोफॉल किसी सुपर volcano के इरप्शन से हुआ होगा तो मृत्यु निश्चित है। आज से करीब 74,000 इयर्स पूर्व पृथ्वी पर इतिहास का सबसे बड़ा विस्फोट हुआ था, जो कि हजार न्यूक्लियर बॉम्ब्स के बराबर था। यह विस्फोट इतना शक्तिशाली था कि मात्र कुछ हजार मनुष्य ही जीवित बच पाए थे और आज आप और मैं उन्हीं के वंशज हैं। कहानी है इंडोनेशिया के एक super volcano the Toba super eruption का, जिसके कारण संपूर्ण पृथ्वी 10 सालों तक बर्फ के मोटे चादर से ढक गया था। आपको घबराना नहीं है, क्योंकि छोटे मोटे पृथ्वी पर ऐसे बड़ी बड़ी घटनाएं होती रहती हैं। हमारे पृथ्वी का निर्माण कुछ इस प्रकार हुआ है कि एक निर्दिष्ट समय सीमा के बाद एक बड़ा परिवर्तन होना तय है, जिसमें 70 टू 80% लिविंग पॉपुलेशन समाप्त हो जाते हैं। इस परिवर्तन के बाद जो बचते हैं वो आगे चलकर एक नए सभ्यता का नींव रखते हैं। प्रश्न है कि यदि आज ऐसा कुछ हो गया तो क्या होगा?
टोबा सुपर इरप्शन इतिहास का सबसे बड़ा कैटेस्ट्रोफिक इवेंट था, जिसके कारण पृथ्वी पर लगभग पूरा का पूरा जीवन ही समाप्त हो गया था। 90% ह्यूमन पॉपुलेशन खत्म हो गया था। 90% पेड़ पौधे, जानवर, पक्षी, कीट पतंग इत्यादि खत्म हो गए थे। परंतु वो 10% आखिर बचे कैसे? उत्तर है गुफाओं में। यदि आज ऐसा कुछ होता है तो बचने का केवल एक ही उपाय है, या तो आपको किसी न्यूक्लियर शेल्टर में जाना होगा या फिर किसी गुफा के अंदर छुपना पड़ेगा। फिर भी पीने का पानी एवं खाने के लिए खाद्य सबसे बड़ा चुनौती होगा, क्योंकि सब कुछ समाप्त हो चुका होगा। एंड टाइम सर्वाइवल यानी इस प्रलय के घड़ी में कैसे बचना है, मैंने इस पर अनेकों वीडियोस में चर्चा किया है। यदि आप इस परिवार में नए हैं तो फॉलो या सब्सक्राइब करके पुराने वीडियोस को अवश्य देखिएगा। और यदि आपको इस पर एक नया वीडियो चाहिए तो कमेंट में आदेश अवश्य दीजिएगा, क्योंकि इस व्यस्त जीवन में जहां बाप बेटे को नहीं पूछता, पति पत्नी को नहीं पूछता, मैं पिछले 1063 डेज से बिना रुके आपको आने वाले संकटों के विषय में सचेत कर रहा हूं। मेरे प्रिय गुरुदेव ने कहा था कि इस कलयुग में सच्चे भक्तों का सेवा करने से बड़ा पुण्य और कुछ नहीं है। संत गुरु अच्युतानंद जी ने 4 दिनों तक वोल्केनिक विंटर के विषय में कहा था और टोबा सुपर इरप्शन के कारण हुआ वोल्केनिक विंटर लगभग 10 सालों तक चला था। यानी ये तो स्पष्ट है कि आगे जो सुपर इरप्शन होने वाला है वो थोड़ा कम तीव्रता का होगा। फिर भी हम में से कौन रहेगा और कौन नहीं बता पाना कठिन है। हम सबको 3 ऐसे संकट का सामना करना पड़ेगा जो कि इस वोल्केनिक विंटर के कारण होगा। पहला संकट है शुद्ध हवा यानी ब्रीदेबल एयर। मनुष्य बिना शुद्ध हवा के मात्र 3 मिनट तक ही जीवित बच सकता है और जब वोल्केनिक विंटर होगा तब सूर्य की रोशनी पृथ्वी तक पहुंच ही नहीं पाएगा, जिसके कारण पेड़ पौधे ऑक्सीजन बनाने की जगह मरते जाएंगे। केवल इतना ही नहीं, वोल्केनिक इरप्शन के कारण पैदा होने वाला ऐश यानी राख के कारण वातावरण में सांस लेना भी असंभव हो जाएगा। दूसरा संकट है सुरक्षित स्थान यानी सेफ शेल्टर। वोल्केनिक विंटर के दौरान पृथ्वी का तापमात्रा माइनस टेन से माइनस थर्टी तक जा सकता है और इस जमा देने वाले ठंड में एक मनुष्य बिना गर्म वस्त्र, बिना शुद्ध हवा, बिना सुरक्षित स्थान के मात्र 3 घंटों तक ही जीवित बच सकता है। इन सब के अलावा जंगली जानवर भी स्वयं को बचाने के लिए एक सुरक्षित स्थान की खोज में होंगे और यदि उनमें से किसी का सामना आपसे हो जाए तो क्या होगा। इसी कारण एक न्यूक्लियर बंकर या गुफा ही आपको सुरक्षित रख सकता है। तीसरा संकट है खाद्य एवं पीने के लिए पानी। वोल्केनिक विंटर के कारण पृथ्वी पर लगभग 70 टू 80% नदियां, जानवर, पक्षी, पेड़ पौधे समाप्त हो चुके होंगे और इन परिस्थितियों में एक मनुष्य बिना खाद्य, बिना जल के मात्र 3 सप्ताह तक ही जीवित बच सकता है। यदि आप अन्य जानवर का शिकार करके उसको खाने का प्रयास करेंगे तो उसके अंदर पहले से अत्यधिक मात्रा में उपस्थित सल्फर आपका प्राण ले लेगा। और यदि किसी नदी या किसी झील या किसी भी जल भंडार से पानी पीने का प्रयास करते हैं तो उस पानी में पहले से ही उपस्थित सल्फर डाइऑक्साइड एवं वोल्केनिक ऐश के कारण मारे जाओगे। कुल मिलाकर कहूं तो हम सबके बचने के चांसेस मात्र 10% है। परंतु क्या आज टोबा जैसा कोई सुपर volcano एक्टिव है? आपके जानकारी के लिए बता दूं कि वैज्ञानिकों के द्वारा प्रकाशित तथ्य अनुसार पृथ्वी पर कुल 20 सुपर वोल्केनोज हैं, जिनमें से 3 किसी भी समय पर फट सकते हैं। पहला है यूएस का येलो स्टोन कैल्डेरा, दूसरा है न्यूजीलैंड का टाउपो, तीसरा है इंडोनेशिया का वही प्रलयंकारी टोबा कैल्डेरा। यानी संकट तो है, परंतु bhavishya malika में इसके विषय में जो लिखा है वो आप सबको सुनना चाहिए। संत गुरु अच्युतानंद जी ने कहा था कि धनिया गिरी रे धन रही अछि भक्तों मंगल पाई, कलागिरी ठारे गुप्त स्थान अछि भक्तों रहिबा पाई। अर्थ, धनिया पर्वत में धन रखा होगा भक्तों के मंगल के लिए, काला पर्वत में गुप्त स्थान होगा भक्तों के रहने के लिए। सरल भाषा में कहूं तो इस भविष्यवाणी में दो पर्वतों के विषय में कहा गया है, एक है धनिया पर्वत, दूसरा है काला पर्वत, जिसको कि जलूका पर्वत भी कहा जाता है। ये दोनों ही पर्वत शास्त्रों में वर्णित संभल नगर यानी प्राचीन जाजनगर यानी आज के उड़ीसा के जाजपुर जिले में उपस्थित है, ठीक छतिया धाम के निकट। वही छतिया धाम जहां पर महाप्रभु jagannath puri धाम त्याग कर जाने वाले हैं। क्या आप बता सकते हैं कि 1815 में कौन सा volcano फटा था जिसके कारण पूरे एक साल तक गर्मी का मौसम हुआ ही नहीं था? जल्दी से उत्तर कमेंट कर दीजिए, क्योंकि सही उत्तर देने वालों में से एक का नाम मैं कल के अध्याय में प्रकाशित करूंगा। पिछले अध्याय में मैंने पूछा था कि सूर्य ग्रहण पूर्णिमा के दिन लगता है या अमावस्या के दिन? सही उत्तर है अमावस्या। विजेता है कालिदास पटेल। हमारे परिवार से जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप भी इस परिवार का हिस्सा बने, लाइक शेयर सब्सक्राइब करें ताकि सच हर घर तक पहुंच पाए। जय जगन्नाथ, जय पंचसखा, जय हिंद।